दोस्तों एक ऐसी Pulsar जिसका नाम है Pulsar 220F जिसको लेजन्स के नाम से जाना जाता है क्योंकि दोस्तों Pulsar 220F जो है वो Pulsar की सबसे अच्छी बाइक्स में से एक है लेकिन दोस्तों अब मैं आप लोगों को बता दूँ कि यहाँ पे दो भाई हो गए है Pulsar 220F बड़ा भाई हो गया और उसका एक छोटा भाई आ गया Pulsar 180F तो यहाँ पे आप लोगों को बहुत सारा confusion रहता है और मुझे आप लोगों ने demand भी की दी कि भाई मुझे यह बताई कि हम बड़ा भाई खरीदे या छोटा भाई खरीदे मेरा मतलब है कि दोस्तो Pulsar 220F खरीदना ज़्यादा सही रहेगा या Pulsar 180F खरीदना ज़्यादा सही रहेगा और दोनों को किस बेस पे खरीदना चीए हम इसमें कैसे comparison करें क्योंकि भाई का जो लूक है वो तो overall same है तो अंदर की जो चीजे वो क्या क्या चेंज है वो भी मैं आपको आज बताने वारा हूँ चलिए दोस्तो आज की वीडियो में बात करते है Pulsar 220F BS6 vs Pulsar 180F BS6 विच वन सुडियो भाई कौन से भाई का आपको खरीदना चीए दोस्तो अगर चैनल पे नए होंगे तो प्लीज अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल केकन को आउन कर लेना तक कि ऐसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के नोटेपे के सन बे आप तिक पहुंचते रह सकें और आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें अब तो दोस्तो शबसे पहले बात कर लिए प्राइस के बारे में क्योंकि मेरे इंसाभसी सब्सेज़ादा इंपोर्टर डेल होता है पासा इन प्रैस बजशर क्योंकि हम किसी भी चीज शींच रहे किसी भी चीज को चाहीं वह बाय यहाँ पर सिर्फ वर सिफ 10,000 का डिफरेंस हमें आप देखने को मल जाता है अब इस भाई मैं बोलूँगा कि यह कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है क्योंकि अगर आप 180 एप ले सकते हैं तो पलसा 220 पी एप ले सकते हैं आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी 10,000 रुप SOSC 4 Volvo Air Cooled Engine देखने को मिल जाता है और वहीं 220F में भी 4E Stroke, 2 Volvo, 2 Inis Park Plug, BS6 Engine अमें इसमें देखने को मिल जाता है डिटी आइस इंजन के साथ जो दो सीसी में अगर मैं बता हूँ तो 180 CC का आपको 180F Pulsar में मिल जाएगा और 220 CC का इंजन 220F में देखने को मिल जाता है Maximum Power में 17.02 का PS Power मिल जाता है Pulsar 180F में और 20.93 PS का Power मिल जाता है Pulsar 220F में Maximum Torque में 14.22 Nm का Determitant का Torque मिल जाता है 180F में और वहीं 220 में 18.55 Nm का Stroke मिल जाता है तो जोस्तो हम Torque देखने को मिल जाता है तो जोस्तो अगर हम बात करेंगे कि Power के बारे में तो आप देख सकेंगे कि यहाँ पर 220F और 180F में लगबग 3 BHP का Difference है Power में 4 BHP का और वहीं Neutral Newton Torque में भी 4 आसपास के Neutral Newton का Torque हमें Difference देखने को मिल सकता है वन नमबर अप सिलेंडर में दोनों ही बाइक को डिजाइन किया गया है कूलिंग सिस्टम में भी दोस्तों हमें Difference देखने को मिलता है 180F में Air Cooled Engine मिलता है और वहीं Pulsar 2 Drift में 210F में Oil Cooled Engine हमें इस बाइक में देखने को मिल जाता है दोनों ही बाइक को बहुत अच्छी तरह से डिजाइन किया गया है जिसमें दोनों बाइक में आप लोगों को Dry Tap में Chain Drive मिल जाती है और Static Drive में दोनों ही बाइक में Self Option में मिलता है Kick Option दोनों में नहीं मिलता और Fuel Supply में जैसे आपको पता को दोनों BS6 बाइक है तो दोनों ही बाइक में Fuel Supply में Fuel Injection हमें देखने को मिल जाता है जिसे हम F.I.B. कहते है Clutch में दोनों में Weight Multi Plate Clutch हमें देखने को मिल जाता है और वहीं दोस्तों इंजनेशन दोनों का वही है Twin Spark और दोस्तों Speed Gear Box की बात करेंगे Transmission की बात करेंगे तो 5 Speed Gear Box दोनों ही बाइक में मिल जाते है और Ambition Type मैंने आपको सुरु में बता है कि दोनों ही BS6 के साथ Update होके आ चुकी है दोस्तों दोनों के Meter Console and Feature के बारे में बात करेंगी तो दोनों ही बाइक में आप लोगों को Semi Digital Meter देखने को मिल जाता है वहाई पर दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर ABS में दोनों ही बैक में Single Channel ABS मिल जाता है Speedometer में दोनों में Digital मिल जाता है Takeometer दोनों में Analog मिल जाता है Autometer दोनों में Digital मिल जाता है Trip Meter दोनों में Digital मिल जाता है दोस्तों important बात mileage, mileage में दोनों का बहुत बड़ा comparison है क्योंकि एक है 220cc की और एक है 180cc की, तो दोस्तों company claim करती है 180F में 50 का mileage मिलेगा और वही 220F में 40 का mileage मिलेगा, लेकिन reality का आपको mileage बताओ, तो मैं 35 के आसपस का 220F में देखने को मल जाता है, और वहीं आपको 45 के आसपस का mileage 180F में देखने को मिल जाता है, तो मेरे साब से अगर आपको ज्यादा mileage mileage बाइक चाहिए रहेगी, तो go for Pulsar 180F, और ज्यादा power alley bike चाहिए तो go for Pulsar 220F, तो चेची से suspension में दोनों सेम है, front में आप लोगों को दोनों में telescopic मिल जाता है, और थोड़ी naked bike भी है, तो तो determination and capacity के बारे में बात करेंगे, कि यहाँ पर जो bike की fuel capacity है, दोनी बाइक में आप 15 लेटर की fuel capacity है, यह निक पंदर लेटर petrol दोनी बाइक में आप एक बार में दला सकते हैं, और center light की बारे में बात करेंगे, तो 790 mm की आपको 180F में मिल जाती है, और 795 की Pulsar 220F में मिल जाती है, Pulsar 220F में थुड़ी जादी मिलती है, ground के लिए 165 mm की 180F में मिलती है, और 165 mm की Pulsar 220F में मिलती है, दोनों में same मिलती है, दोस्तों weight की बारे में बात करेंगे तो 180F का weight है 146 kg का और वहीं दोस्तों आप लोगों यहाँ पे Pulsar 220F में आपको weight मिल जाता है 155 kg का तो ज़्यादा difference आपको देखने को नहीं मिलेगा लेकिन थोड़ा सा difference जरूर मिल जाता है दोस्तों headlight के बारे में बात करेंगे तो दोनों ही bike में आप लोगों को halogen मिल जाता है साथ पर दोस्तों आप लोगों को दोनों ही bike में projector lights देखने को मिल जाती है tail light में दोनों bike में LED मिल जाता है turn the single lap में दोनों में bulb मिल जाता है LED tail lights मिल जाती है और full DC के दोन ही battery में use किया गया गया बैटरी और बैटरी केपिशिटी में 12 ओल्ड की दोन ही बैटरी केपिशिटी का use किया गया दोस्तों जो कि मुझे काफी अच्छा लगा दोस्तों tear size के बारे में बात करेंगे तो दोनों ही बैक में आप लोगों को dual disc's में देखने को मल जाता है साथ में single channel ABS मिल जाता है front brake की जो diameter है वो है 260 mm की दोनों ही बैक की 260 mm की देखने को मल जाती है दोनों में कोई difference नहीं है यानि कि जो plate है उसकी size है 260 mm की और rear brake में दोनों की size है 230 mm की दोनों में rear brake की size यानि जो plate है उसकी size हमें देखने को मिल जाती है दोस्तों दोनों के tears के अगर बारे में बात करेंगे दोस्तों tears में भी आप लोग को कोई changes देखने को नहीं मिलता front tear में आप लोग को 180 ए 90-90 का tear देखने को मिल जाता है यानि कि tears में दोनों बाइक में कोई difference नहीं है look दोनों का same है अब change के actual में और किस बाइक को purchase करना चाहिए दोस्तों अब ये बात कर लेते हैं जो कि सबसे important आज का वीडियो है देखिए अगर आपको bike ज्यादा highway की चलाने के लिए चीए कम city के लिए चीए तो मैं आप आपको suggest करूँगा ज्यादा powerful है और अगर आप लोगों को bike city में ज्यादा चलाने के लिए चीए highway के लिए कम चीए आपको mileage ज्यादा चीए तो गोफर Pulsar 180F थोड़ा कम power मिलेगा लेकिन mileage आपको इस bike में ज्यादा देखने को मिल जाता है Second thing दोस्तों आपकी height और आपका weight ये भी बहुत ज़दा important है क्योंकि दोस्तों अगर माल लीजे आपकी height जादी है और आपको weight जादा है तो यहापे आपको मैं suggest करूँगा Pulsar 220F और अगर आपकी height कम है और आपका weight कम है तो go for Pulsar 180F थोड़ी light है थोड़ा कम power थोड़ी height भी हलकी से आपको कम मैसिस होगी तो यहापी मुझे लगती है ज्यादा better हो जाती है third mileage जोस्तों mileage की मामले में मैं क्या comparison करूँ आप लोगों को खुद को पता कि 220F कम mileage देगी 180F ज्यादा mileage देगी अगर आप लोगों को ज्यादा mileage चाहिए 45 से 50 के असपास का तो go for Pulsar 180F और अगर आपको power ज्यादा चाहिए mileage कम भी रहेगा तो चलेगा तो 35 से 40 का mileage आपको 220F म देखने को मिल जाएगा fourth आपको गाड़ी किसी उस purpose के लिए चाहिए देखिए दो purpose होते है main मेरे साब से पहला एक purpose होता कि आपको field work करना है और दोसरा main purpose होता कि आपको bike बहुत ज्यादा चलाना है और field work में आप bike को city में चलाएंगे मेरे साब से ज्यादा और ज्यादा है अगर दोस्तों आप लोगों को गाड़ी कम चलाना है और आप लोगों को city सारी कम नहीं जादा चलाना है लेकिन city में ज्यादा चलाना है तो यहाँ पर आपको मैं suggest करता हूँ 180F आप जरूर ले आपको mileage ज्यादा मिलेगा और lightweight गाड़ी तो city के लिए मेरे साब से वह ज्या है तो आप 180F में जाए और maintenance आपको normally चल जाएगा तो go for pulsar 220F उसके बाद दोस्तों अगर cooling system देखेंगे तो यहाँ पर दोनों बाइक में आप लोगों 180F में air cool मिल जाता है तो कहीना कहीं oil cool ज्यादा better होता है 220F के लिए अगर आप एक SCC में रहते हैं जहाँ गरम ज्यादा होता है बहुत जादी गर्मी है तो अगर वेदर भी वैसा तो वहाँ पर आपको suggest करूंगो 210F लो अगर गाड़ी heat भी होगी तो oil cool थोड़ा संबाल लेगा comparison to air cold पाकी दोस्तों दोनों में कोई difference नहीं है look almost same है सबसे important दोस्तों money problem अगर दोस्तों आप लोगों को ऐसा लगत अगता हूँ थोड़ा down payment बढ़ागे है मुझे कोई problem नहीं तो मैं आपको suggest करूंगा कि pulsar 220F लीजी है क्योंकि कहीं न कहीं वो थोड़ी ज्यादा दमदार बाइक है power आपको ज्यादा मिलेगा exhaust भी उसका बहुत अच्छा लगता है मुझे और बाइक को चलाने में आपको बहुत ज़्यादा smooth feel होगा compression to 180F मुझे जादी smooth लगती है बाइक तो यहाँ पर आपको मैं suggest करूंगा pulsar 220F price के मामले में अगर आप ले सकते हैं तो उसके बाद दोनों के comfort के बारे बात करेंगी तो दोनों का comfort almost same है comfort में दोनों में कोई problem नहीं जाने वाली दोनों बाइक आ मराता हूं अगर आप लोगों को highway के लिए ज्यादा चीए तो go for 180F मैलेश के लिए ज्यादा चीए तो go for 180F CT के लिए बाइक चीए तो go for pulsar 180F सोरी मैलेश के लिए ज्यादा चीए हाइट कम है तो go for pulsar 180F प्राइज में कोई problem है तो go for pulsar 180F दसर का difference है और दसर अगर आप बढ़ा सकते है तो मैं आपको सर्जिस करूँ हो सिधा-सिधा 220F maintenance भी दूस्तों कम maintenance मागेगी 180F अगर आपको लगता कि मैं maintenance नहीं करा सकता तो for 180F और अगर आपको लगता कि मैं maintenance करा सकता हूं तो go for pulsar 220F तो यह सब चीज़े दूस्तों आपको difference नहीं पर देखने को मिलेगी और अगर आपको ज़्यादा power चीए तो go for 220F आपको एक्जम actual कम power चीए नॉर्मल पावर चीए तो go for pulsar 180F तो उमीद करते हैं दूस्तों आप टोको का आज का वीडियो पसंद आया दूस्तों कर चैनल पर नहींगे तो प्लीज अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल कहके इनको on कर लेना ताकि ऐसे इंट्रस्टिंग उन्हें की notification भी आप तक पहुंचते रह सकें और आप मेरे वीडियो तक update रह सकें